Pregnancy conceive होने के बाद जिस्म के इन पांच हिस्सों में दर्द होना जो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, हंड्रेड परसेंट इस चीज़ की निशानदेही करता है कि आपने pregnancy conceive कर ली है, हमल ठहर चुका है। अगर आपकी पहली pregnancy है या दूसरी है या आपको कुछ भी नहीं पता pregnancy की बाकी अलामात या सिम्टम्स कौन कौन सी होती हैं उनके बारे में, तो आप अपनी pregnancy को अपने जिस्म के इन पांच हिस्सों में होने वाले दर्द से इजीली पहचान सकती हैं। मेरा नाम है डॉक्टर ताहिर। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा कि जिस्म के इन पांच हिस्सों में दर्द होता है तो आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाइए कि आपने pregnancy conceive कर ली है। तो आइए जानते हैं कि जिस्म के ये पाँच हिस्से कौन से होते हैं और किस तरह का दर्द होता है इनमें। सबसे पहला दर्द है आपके प्राइवेट पार्ट में होने वाला दर्द। आपको अपने प्राइवेट पार्ट्स में अगर आपने pregnancy conceive कर ली है तो कुछ दर्द और खिंचाव का एहसास होता है, क्योंकि जैसे ही आप pregnancy conceive करती हैं तो आपके यूट्रस की शेप अभी से थोड़ी चेंज होना शुरू हो जाती है। यूट्रस के साइज़ में भी आहिस्ता आहिस्ता pregnancy गुजरने के साथ साथ इजाफा होता है, ब्लड फ्लो यूट्रस की तरफ बढ़ जाता है, जिसकी वजह से यूट्रस के साइज़ और शेप में चेंज आने की वजह से यूट्रस आपके ब्लैडर के ऊपर, मसाने के ऊपर प्रेशर डालती है और आपको बार बार वॉशरूम जाने की हाजत होती है, यूरिन बार बार आता है। इसके साथ साथ आपको अपने प्राइवेट पार्ट में खिंचाव और चुभन का और दर्द का एहसास होता है। अब दूसरा दर्द जो आपको pregnancy conceive होने पे हो सकता है वो है abdominal pain, पेट का दर्द। इसे हम implantation क्रैम्प या pregnancy क्रैम्प भी कहते हैं। आपको अपने पेट में कुछ झुंझुनाहट जैसा एहसास होता है, ऐसा लगता है कि जैसे आपके पेट के अंदर कुछ हो रहा है। प्रिकिंग टाइप आपको पेन हो सकता है नाफ से नीचे लोअर एब्डोमेन में, क्योंकि आपका जो एम्ब्रियो बना है फिलोपियन ट्यूब के अंदर, उसके बाद वो ट्रैवल करता है और आता है यूट्रस के अंदर, और जब एम्ब्रियो आपका बच्चेदानी की दीवार के साथ जुड़ता है, इम्प्लांट होता है, जिसे हम implantation कहते हैं, उस वक्त आपको पेट के अंदर चुभन का एहसास हो सकता है नाफ से नीचे लोअर एब्डोमेन में, जिसे implantation क्रैम्प या implantation pain कहते हैं। अब तीसरी किस्म का दर्द कैसा होता है और कहाँ होता है pregnancy conceive होने पे, वो है ब्रेस्ट के अंदर पेन होना, ब्रेस्ट में टेंडरनेस होना, हाथ लगाने पे ब्रेस्ट का दर्द होना, ब्रेस्ट निपल की सेंसिटिविटी बढ़ जाती है, आपको पहले से कुछ चेंज सेंसेशन अपने ब्रेस्ट के अंदर और ब्रेस्ट निपल के अंदर महसूस होने लगते हैं। फिर आपको अपनी ब्रेस्ट पहले से ज़्यादा हैवी और ब्रेस्ट के अंदर फुलनेस का एहसास होता है और साथ में ब्रेस्ट के अंदर दर्द होता है। तो ये ब्रेस्ट के अंदर पेन होना बाज़ ख़वातीन को पीरियड की डेट मिस होने से पहले ही ये अलामत आना शुरू हो जाती हैं मोस्टली, और बाज़ ख़वातीन को जिनके अंदर अभी हार्मोन्स के लेवल तेज़ी से नहीं बढ़ते उनको पीरियड की डेट मिस होने के बाद ये दर्द का एहसास होना शुरू हो जाता है। अब चौथी किस्म का जो दर्द होता है कौन सा होता है pregnancy conceive होने पे, वो है बैकएक। Pregnancy के अंदर कमर में दर्द होना, शुरू में ही बाज़ ख़वातीन को यह अलामत ज़ाहिर हो जाती है और बाज़ ख़वातीन को लेट pregnancy के अंदर बैकएक की अलामत शुरू होती है और बाज़ ख़वातीन में तो इवन के कमर का दर्द शुरू होता है pregnancy conceive होने पे, थ्रू आउट pregnancy चलता रहता है और इवन के डिलीवरी के बाद भी कमर दर्द होता रहता है और बहुत देर में जाके ठीक होता है। तो कमर के अंदर दर्द होना भी pregnancy conceive होने की एक अलामत है। और नंबर फाइव पे आपको अपने पैरों के अंदर भारीपन का एहसास हो सकता है pregnancy conceive होने पर और पैरों के अंदर दर्द भी हो सकता है। फिर साथ में आपको सर दर्द और चक्कर का एहसास भी हो सकता है। फिर जैसे जैसे आपकी pregnancy बढ़ती है, pregnancy के हार्मोन्स बढ़ते हैं, तो pregnancy के इन हार्मोन्स की वजह से आपको मुख्तलिफ़ pregnancy की अलामात आना शुरू हो जाती हैं, जैसे कि आपको नोजिया वॉमिटिंग होता है, मॉर्निंग सिकनेस जिसे कहते हैं, आपको स्मेल का प्रॉब्लम आ जाता है, टेस्ट का प्रॉब्लम आ जाता है, जिसकी वजह से आपका खाना पीना डिस्टर्ब हो जाता है और आपको वीकनेस होने लगती है। pregnancy के जो हार्मोन्स हैं उनकी वजह से आपका ब्लड प्रेशर भी लो रहने लगता है। तो ये सारी चीज़ें आपको वीकनेस करती हैं, जिसकी वजह से आपको जनरलाइज्ड बॉडी पेन यानी आपको अपने पूरे जिस्म में सुस्ती और दर्द का एहसास रहता है। तो डियर एक्सपेक्टेड मदर्स, अगर आप प्रेग्नेंट होने के लिए ट्राई कर रही हैं और इस किस्म के दर्द आपको महसूस होते हैं तो ध्यान में रखिए ये पॉसिबिलिटी है कि आपने pregnancy conceive कर ली है, क्योंकि जैसे ही आपको थोड़ा सा डाउट होता है कि आपने pregnancy conceive कर ली है तो आपको फ़ौरन से कुछ प्रिकॉशंस लेना शुरू कर देनी चाहिए ताकि आपका implantation सक्सेसफुली हो सके। और कौन सी होती हैं वो प्रिकॉशंस, कौन सी होती हैं वो गलतियां जिनसे आपको बचना है ताकि आपकी pregnancy मिसकैरेज में कन्वर्ट ना हो। चैनल पर वीडियोस मौजूद हैं, ज़रूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि डॉक्टर Helping Health की नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।